Hello everyone, welcome back to Target for IQ. मेरा नाम है वैभव। आज की क्लास में हम इलाहाबाद हाई कोर्ट के एक जजमेंट के बारे में बात करेंगे जो कि लव जिहाद से रिलेटेड है, यानी कि एंटी कन्वर्जन लॉ से रिलेटेड है। क्या हुआ इस केस में, आइए जानते हैं। सन 2021 में यूपी लेजिस्लेटिव असेंबली ने एक कानून पास किया था जिसका नाम था UP prohibition of unlawful conversion of religion act 2021। इस एक्ट में था क्या? इस एक्ट में यह था कि अगर कोई भी व्यक्ति अनलॉफुल तरीके से कन्वर्ट करता है अपने रिलीजन से एक दूसरे रिलीजन में, यानी धर्म परिवर्तन करता है, और वो धर्म परिवर्तन कैसे करता है? बाय फोर्स करता है, या उसके साथ धोखाधड़ी होती है, या मिसरिप्रेजेंटेशन होता है, या कोर्जन होता है, यानी किसी भी माध्यम से अगर एक व्यक्ति को धोखाधड़ी करके या फ्रॉड करके उसका कन्वर्जन करा देते हैं, एक धर्म से दूसरे धर्म में परिवर्तन करा देते हैं, तो ऐसे में ये वाला कानून उसको संरक्षण देता है, प्रोटेक्शन देती है। ठीक, साथ ही साथ इस कानून में साथ ही साथ हमें यह भी पता है कि अगर कोई दो व्यक्ति हैं जिनका धर्म अलग-अलग है, एक हिंदू हो गए मुस्लिम हो गए, या एक हिंदू हो गए क्रिश्चियन हो गए, कोई भी दो व्यक्ति दो अलग धर्म के हैं, अगर वो साथ में शादी करना चाहें तो उनके पास दो सिचुएशन है। पहली सिचुएशन ये है कि वो स्पेशल मैरिज एक्ट में जाके शादी करें, और दूसरी सिचुएशन ये है कि वो अपना धर्म परिवर्तन करके शादी कर सकते हैं। ठीक, तो ये एक्ट भी यही बोलता है कि अगर आपको आपको शादी करनी है तो आप पहले अपना धर्म परिवर्तन करिए। ये तो बात हो गई शादी की। दूसरी बात जो कि ये एक्ट बात करता है कि अगर कोई दो व्यक्ति जो अलग-अलग धर्म के हैं वो लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, और रह कहाँ रहे हैं, यूपी की टेरिटरी में रह रहे हैं, यानी यूपी स्टेट में अगर दो व्यक्ति अबव 18 इयर्स एज के हैं और अलग-अलग धर्म के हैं और वो लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, तो लिव इन रिलेशनशिप में रहने के लिए उनको अपना धर्म परिवर्तन करना पड़ेगा। अगर वो धर्म परिवर्तन नहीं करते हैं तो उनके जो ये रिलेशनशिप है, लिव इन रिलेशनशिप, उसको कोई भी एक वैल्यू नहीं मिलेगी, एक रिकॉग्निशन नहीं मिलेगा, और उनका ये जो रिलेशन है उसको प्रोटेक्शन कोर्ट प्रोवाइड नहीं करेगी। ये बात करता है हमारा UP prohibition of unlawful conversion of religion act. ठीक, अभी हमने पढ़ा कि इस एक्ट में है क्या, यानी मैंने क्रक्स बताया, बस फैक्ट्स क्या हुए थे आइए जानते हैं इस वाले केस में। Petition was presented to the Allahabad High Court by a Hindu girl and her in-faith, uh, interfaith partner, that is Muslim, seeking to quashing of an FIR lodged against the man of the charge of kidnapping. यानी कि पेटिशन फाइल करी गई और उस पेटिशन में कौन था, दो पार्टीज थी, एक था हिंदू गर्ल और दूसरे पार्टनर जो पेटिशन पेटिशनर था वो था मुस्लिम, मुस्लिम मैन। तो दोनों कोर्ट में गए इलाहाबाद हाई कोर्ट में और उन्होंने रिक्वेस्ट करी इलाहाबाद हाई कोर्ट से कि एफआईआर जो कि लॉन्च हुई है किडनैपिंग के लिए, यानी कि जो मुस्लिम मैन पे किडनैपिंग की एफआईआर लॉन्च हुई है उस एफआईआर को क्वैश कर दिया जाए, ये पिटीशन में लिखा था।
ठीक, फैक्ट्स क्या थे इसमें? फैक्ट्स ये थे, she was in love with a guy to another religion with whom she wanted to get married. यानी कि जो हिंदू गर्ल थी और मुस्लिम मैन था, उन दोनों के बीच में एक रिलेशनशिप एस्टेब्लिश हुआ और दोनों को प्यार हो गया और दोनों आपस में शादी करना चाहते थे। But her family members were extending to a threat of life, यानी कि जो उस हिंदू गर्ल की जो फैमिली मेंबर्स थे वो उसको धमका रहे थे कि अगर तूने ऐसा कुछ काम किया तो हम तुम्हें जान से मार देंगे। ठीक, and therefore she left the home, और इस कारणवश उस वो अपने घर से भाग गई and started living with him as a as per her own free will. और उसने कहा कि जब मैं अपने घर से भागी तो हम दोनों एक लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे और मैं अपनी स्वेच्छा से ही रह रही थी, कोई जोर जबरदस्ती नहीं की गई। At present both are residing with each other in live in relationship and applied to court for quashing the FIR. ठीक, वो दोनों लिव इन रिलेशनशिप में आए थे और कोर्ट के सामने उपस्थित हुए, किस लिए कि जिससे एफआईआर, यानी कि वो जो हिंदू गर्ल है जिसकी फैमिली मेंबर ने उस आ, मुस्लिम लड़के के खिलाफ एक एफआईआर लॉन्च करी थी किडनैपिंग की, उस एफआईआर को क्वैश करने के लिए वो इलाहाबाद हाई कोर्ट पहुंचे। फिर एडवोकेट, गवर्नमेंट एडवोकेट यानी जो सरकारी वकील कोर्ट में आया, उस, उसने अपने आ, क्या बोला, उसने बोला appearing for the state submitted that since both the petitioners belong to different religions, Allahabad sorry government जो सरकारी वकील आया था उसने बोला कि जैसे हम सब जानते हैं कि ये जो दोनों पार्टी है, that is Muslim girl और मुस्लिम मैन और हिंदू गर्ल, वो दोनों अलग अलग धर्म से हैं and they have not applied for conversion as per section 8 and 9 of UP act 2021। और सरकारी वकील ने बोला कि जब जब ये दोनों अलग अलग धर्म के हैं तो और ये लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं तो कायदे में इनको अपना धर्म परिवर्तन करना चाहिए था। इन्होंने धर्म परिवर्तन नहीं करा तो क्या हुआ, जो वो एक्ट है जो 2021 में पास हुआ था, आप उसके खिलाफ जा रहे हो, तो आपका जो रिलेशनशिप है इसको प्रोटेक्शन नहीं दी जा सकती और इसी कारणवश एफआईआर जो है वो क्वैश नहीं होगी, क्योंकि जो कानून आ गया उस कानून में क्या लिखा है कि आप लिव इन रिलेशनशिप में रह सकते हो, कोई मना नहीं है, दो अलग अलग धर्म के व्यक्ति रह सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात नहीं, बट आपको अपना धर्म परिवर्तन करना पड़ेगा। बट इस वाले केस में क्या हुआ, उन्होंने अपना धर्म परिवर्तन नहीं करा, तो जब धर्म परिवर्तन नहीं करा तो आप एक कानून के खिलाफ जा चले गए, और जब आप कानून के खिलाफ चले गए तो आप एफआईआर क्वैश नहीं करा सकते, आप अपने इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट नहीं करवा सकते कोर्ट के द्वारा। जब कोर्ट ने सब कुछ सुन लिया तो कोर्ट ने कहा कि both the petitioners belong to different religion, ठीक है, दो, दोनों अलग अलग धर्म से बिलोंग करते हैं, and they have not solemnise their marriage in accordance with the law, और उन्होंने शादी भी नहीं करी है किसी भी कानून के तहत, and rather they are residing in live in relationship which is prohibited by section 3 clause 1 of the said act. और कोर्ट ने यह भी कहा कि जब उन्होंने शादी भी नहीं करी और वो लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं और प्रोसीजर जो सेक्शन 3(1 में लिखा है वो आपने पूरा नहीं करा, और जब आपने वो पूरा नहीं करा तो आपने एक कानून को वॉयलेट किया, ठीक है, उल्लंघन किया इस कानून का। Court also said that conversion is not only required for the purpose of marriage. Court ने यह भी बोला है कि जो आप कन्वर्ट कर रहे हो ये खाली एक शादी के लिए ही नहीं होता है, ये होता है relationship in the nature of marriage, यानी कि हर वो रिलेशनशिप जिसकी जिसका नेचर एक मैरिज की तरह है। तो जैसे हम सब जानते हैं लिव इन रिलेशनशिप शादी तो नहीं है, बट उसका नेचर कैसा है, एक शादी शादी जैसा ही है कि दो व्यक्ति एक जो शादी करने के बाद साथ में रहते हैं उसी तरीके से लिव इन रिलेशनशिप में रहते हैं। तो कोर्ट ने यही बोला कि कन्वर्जन खाली शादी में ही नहीं किया जाता, अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में भी रह रहे हो तो इस कानून के तहत आपको कन्वर्ट होना पड़ेगा, बट आप कन्वर्ट नहीं हुए हो, ठीक। कोर्ट ने और भी बोला petitioners have not yet applied for conversion, कि जो पेटिशनर्स हैं जो कोर्ट के सामने आए थे अपने रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करने के लिए, वो अभी तक कन्वर्जन के लिए उन्होंने अप्लाई नहीं किया, जो कि सेक्शन 8 और सेक्शन 9 में लिखा हुआ है। Hence relationship of petitioners can not be protected in contravention of the provisions of law. और कोर्ट ने यह भी बोला कि इसके तहत जब आपने अप्लाई ही नहीं करा तो आपको प्रोटेक्शन भी नहीं दी जाएगी कानून के तहत, अनलेस जब तक कि बोथ सोलोमनाइज देयर मैरिज, जब तक कि दोनों शादी ना कर लें। शादी करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा, और convert to other religion and hence FIR is not liable to be quashed. या तो आप शादी ना कर, मतलब जब तक आप शादी ना करोगे, या फिर आप लिव इन रिलेशनशिप में रहो बट आपको कन्वर्ट होना पड़ेगा, तब तक आपकी एफआईआर क्वैश नहीं की जाएगी, ठीक। तो ये था इस केस में। आई होप आपको केस समझ में आया होगा। जो क्रक्स है ना वो ये है कि जो केस, जो ये एक्ट था 2021 का, इसके पीछे कारण ये था कि आप अगर शादी करना चाहो तो आपको कन्वर्ट होना पड़ेगा, बट अगर वो कन्वर्जन आपके जबरदस्ती किया गया है, धोखेधड़ी से किया गया है, तो उस कन्वर्जन की कोई वैल्यू नहीं है, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट है कि अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो यूपी में, ये खाली यूपी स्टेट पे अप्लाई होगा एक्ट, ये पूरे हिंदुस्तान पे नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। अगर आप उत्तर प्रदेश में रह रहे हो और लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हो और दो व्यक्ति हैं अलग अलग धर्म के, तो आपको लिव इन रिलेशनशिप में रहने के लिए अपना धर्म परिवर्तन करना पड़ेगा, तभी आपको प्रोटेक्शन दी जा सकती है कोर्ट को, कोर्ट के द्वारा। तो आई होप आपको केस अब अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.